हिन्दू पंचांग के अनुसार चैत्र नवरात्रि से नए साल की शुरुआत हो जाती है और इस बार नए साल की शुरुआत अठारह मार्च से होने जा रही है। नवरात्रि के आते ही राशियों में भी कई परिवर्तन हो जाते हैं, जिनमें कुछ राशियों के लोगों के लिए तो अच्छे संकेत होते हैं, लेकिन कुछ को बहुत नुकसान उठाना पड़ता है। आइए जानते हैं इस बार चैत्र नवरात्रि पर आपकी राशि पर क्या प्रभाव होने वाला है। मेष राशि, इस राशि वालों को धन की प्राप्ति होगी। इसके साथ ही इनके कई बिगड़े काम भी बनेंगे। संतान की सफलता से मन हर्षित रहेगा। वृष राशि, कोई बहुत दिनों से बिगड़ा कार्य बन सकता है। जो जातक प्रबंधन या तकनीकी फील्ड में कार्य करते हैं उनको भी लाभ होगा। मिथुन राशि, इस राशि वाले प्रत्येक कार्य में सफलता हासिल करेंगे। इसके साथ ही इनका स्वास्थ्य भी उत्तम रहेगा। संतान की सफलता से भी मन हर्षित रहेगा। कर्क राशि, धार्मिक यात्रा एवं आध्यात्मिक उत्कर्ष की प्राप्ति होगी। कुछ नया विशेष तौर पर गृह कार्यों में सफलता मिलेगी। सिंह राशि, स्वास्थ्य में सुधार होगा। यश या प्रतिष्ठा की भी प्राप्ति होगी। किसी समारोह में सम्मानित भी हो सकते हैं। कन्या राशि, राजनीतिज्ञों से लाभ प्राप्ति होगी। शिक्षा या प्रतियोगिता में भी सफलता हासिल हो सकती है। संतान की सफलता से मन हर्षित रहेगा। तुला राशि, धन की प्राप्ति होगी। यश या प्रतिष्ठा में भी वृद्धि होगी। ससुराल से लाभ की प्राप्ति हो सकती है। इसके साथ ही कोई बिगड़ा कार्य भी बन सकता है। वृश्चिक राशि, कोई पुराना मित्र मिलेगा। धन का आगमन भी होगा। सरकारी कार्य बनेंगे या फिर किसी नए व्यापार की योजना बनेगी। धनु राशि, शिक्षा या प्रतियोगिता में सफलता की प्राप्ति होगी। कोई नया कार्य भी बन सकता है। किसी समारोह में सम्मान भी मिलेगा। मकर राशि, राजनीति में सफलता की प्राप्ति होगी। इसके साथ ही धन का आगमन भी होगा। भाई से लाभ मिलेगा या फिर कोई नया कार्य भी प्रारंभ कर सकते हैं। कुंभ राशि, राजनीतिज्ञों के लिए बहुत शुभ समय रहेगा। किसी बड़े समारोह में पुरस्कृत भी हो सकते हैं। मीन राशि, शिक्षा में सफलता मिलेगी। इसके साथ ही जॉब में भी उन्नति मिलेगी। किसी नए कार्य का प्रारंभ होगा और धार्मिक यात्रा भी हो सकती है। तो ये थे चैत्र नवरात्रि में होने वाले राशि परिवर्तन। नवरात्रि की और अपडेट्स जानने के लिए आप बने रहिए News Track Live के साथ।